Hello Friends, आज हम हरे लहसुन जो आते हैं ना मार्केट में अभी बहुत आसानी से मिल जा रहे हैं, उसी की चटनी लेके आई हूँ। हम दो तरह की आज चटनी बनाएंगे हरे लहसुन की। और ये देखिए इस तरह से अभी मार्केट में बहुत आसानी से मिल रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, इनमें जो जड़ें होती हैं यह जड़ें हम सबसे पहले निकाल देंगे इस तरह से। और ये जो एक्स्ट्रा पत्ता मैं निकाल रही हूँ ना, ये पका हुआ रहता है, इसे इसे हम हटा देते हैं। तो टोटल यहाँ पे मैंने 200 ग्राम यहाँ पे लहसुन ली हुई है। और सबसे पहले हम इन सभी को जड़ें को हटा के रेडी कर लेंगे, उसके बाद मैं आपको सारी रेसिपी बताऊंगी। तो ये जो जड़ें हैं ना, इसे हम हटा देंगे। मैंने सभी को छील के निकाल लिया है और इस तरह से मैंने दो पार्ट में इसे डिवाइड कर लिया है। दोनों में एक सौ एक सौ ग्राम में मैंने इसे डिवाइड किया, क्योंकि हम दो तरह की चटनी बनाएंगे ना, तो इसे मैंने इसे आधा आधा इसे बांट लिया है। अब इस तरह से हम 100 ग्राम को पहले कट कर लेंगे। और ये देखिए ना, ये हल्का सा पका हुआ रहता है तो हम इसे हटा देंगे। जो नीचे का जो पोर्शन होता है ना, वो हल्का सा पका हुआ रहता है तो उसे हम हटा दिया करते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से हम जो हमने 100 ग्राम लहसुन, हरे लहसुन है ना, उसे कट करके एक प्लेट में रख लेना है। और इसी तरह से हम एक दूसरा प्लेट भी लेंगे और उसमें 100 ग्राम लहसुन को कट करके रख लेंगे। ये देखिए, ये देखिए मैंने 100 ग्राम लहसुन के पत्ते को कट करके रख लिया है। अब मैं दूसरा प्लेट लूँगी और इसमें भी हम 100 ग्राम लहसुन को कट करके रख लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे भी कट करके रख लिया है। अब हम बनाएंगे चटनी इससे, तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि किस तरह से हम चटनी बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इस तरह की चटनी बनाएंगे। इसके लिए हम लेंगे एक ब्लेंडर जार, हम लेंगे यहाँ पे, जिसमें मैंने हरे लहसुन को देखिए अच्छे से एक कटोरी में पानी में डाल के रख दिया है और इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है, धो लिया है। पहले आपको भी अच्छे से इसे धो लेना है, उसके बाद इसे हम इस मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे। ध्यान रहे इसे धोने के बाद ये धोना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें काफ़ी गंदगी होती है, तो इसे वॉश कर ले पहले। अब यहाँ पे मैंने लिया है धनिया की पत्ती, तो जितना मैंने लहसुन लिया उतनी ही मैंने धनिया की पत्ती ली है। और अब हम डाल देंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 यहाँ पे मैं डालूंगी हरी मिर्च, इस तरह से तोड़ते हुए इसे हम डाल देंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, तो 1 चम्मच मैं डाल दूंगी यहाँ पे नमक, हाफ चम्मच डाल देंगे गोटा जीरा, 1 चम्मच डाल देंगे यहाँ पे अमचूर पाउडर। आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी हम डालेंगे लगभग 4 चम्मच, और इसे अब हम पीस लेंगे।
इसे ज़्यादा पतला नहीं पीसना, ये हल्का सा दरदरा मोटा ही रहना चाहिए इस तरह का। देखिए ज़्यादा पतला मत बनाइएगा इसे, तो इस तरह से मोटा मोटा ही दरदरा चटनी चलती है इसकी। तो इस तरह से अब इसे एक बाउल में मैं निकाल लूँगी। तो हरी लहसुन की एक तरह की चटनी बन के तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे पराठे के साथ खाइए, आप किसी भी चीज़ के साथ खाइए, कोई भी आप रेसिपी जैसे आप चप है और भी कोई स्नैक्स के साथ भी इसे आप खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब हम बनाएंगे दूसरे तरह की लहसुन की चटनी। इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे चॉपर ले लिया है, जिसमें मैंने एक इंच अदरक ले लिया है और यहाँ पे तीन से चार मैंने हरी मिर्च ले ली है। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप जितना तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से कम बेसी कर सकते हैं। अब इसे हम चॉप कर लेंगे पहले। और ये देखिए इस तरह से ये महीन कट होके रेडी हो जाएंगे। अब जो हमने हंड्रेड ग्राम अलग से कट करके रखा हुआ था इसे मैंने अच्छे से धो लिया है हरे लहसुन को। अब इस चॉपर में हम इसे डाल देंगे। अब इसे भी हम चॉप कर लेंगे इस तरह से देखिए। और ये देखिए मैंने इसे चॉप कर लिया है। और इसी तरह का ये दरदरा ही रहेगा, इसे हमें ज़्यादा महीन नहीं करना है, दरदरा ही हम इसे खाते हैं। इस तरह का बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे बाजरे की रोटी के साथ खा सकते हैं, कोई भी पराठा के साथ खा सकते हैं, मकई की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, पराठे नॉर्मल पराठे के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट आता है इसका। आपको किसी और भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस ठंड के मौसम में बस नाश्ते में आप यह चटनी बना लें और कोई भी पराठे के साथ खाइए, खाते रह जाएंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले मिलाएंगे। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच नमक। नमक इसमें आप थोड़ा तेज़ ही अच्छा लगता है खाने में, तो थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालें। एक चम्मच डाल दूँगी अमचूर पाउडर, एक चम्मच डाल दूँगी पे कश्मीरी लाल मिर्च और वन बाई फोर टीस्पून डाल दूँगी हींग। हींग का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसमें बिहार में हींग भी डा, डाला जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। दो चम्मच यहाँ पे मैंने डाल दिया सरसों का तेल। जी हाँ फ्रेंड, इसमें सरसों कच्चा तेल डालना है, गर्म नहीं करना तेल को, कच्चे तेल को ही इसमें आप डालें, जिससे इससे स्वाद चार गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरह से देखिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी ये दूसरी चटनी भी बनके तैयार हो चुकी है। तो टेस्टी सी चटनी अगर आपको खानी है तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें, मस्त लगती है खाने में। आप इसे फ्रिज में रख दें और खाते रहें, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।